JAI SHRI KRISHNA। कैसे हैं आप सब लोग? हम आप सभी लोगों के लिए ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि आप सभी लोग बहुत स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपनी लाइफ में आगे बढ़ें, अपने करियर में आप ढेर सारी सक्सेस हासिल करें। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love double one double one में। आज का जो टॉपिक है ये भी बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग टॉपिक होने वाला है। आज हम बताएंगे कि आप दोनों के मन में क्या चल रहा है इस वक्त एक दूसरे के लिए। आप क्या सोच रहे हैं उनके लिए, वो क्या सोच रहे हैं आपके लिए, और आप दोनों के लिए क्या god guidance होगा ये भी बताएंगे, ठीक है। तो चलिए देर मत करिए, लंबी सी गहरी सी सांस लेकर उनके बारे में सोचिए जिनके बारे में आप जानना चाहते हैं, और एक ऑप्शन चूज़ कर लीजिए। कितने प्यारे प्यारे से फ्लावर्स हैं ना, जो फ्लावर आपको बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा हो, हम्म, आप उस फ्लावर को चूज़ करिए और देखिए तो सही कि उनके मन में क्या चल रहा है आपको लेकर, और फिर हम भी तो बताएंगे कि आपके मन में क्या चल रहा है उनको लेकर। हम्म, और देखिए, अगर किसी वजह से ऐसा हो जो ऑप्शन आपने चूज़ किया है वो आपसे मैच ना करे, तो एक बार आप दूसरा पाइल सुनकर देखिए, क्या पता वो मैच कर जाए। हम्म, क्या पता कि वो रीडिंग आपके लिए हो, क्योंकि जनरल रीडिंग है ना। और देखिए, अगर आप हमसे पर्सनल रीडिंग लेना चाहते हैं तो आप नवरात्रि के बाद ही कांटेक्ट करिएगा, क्योंकि इस नवरात्रि हम अनुष्ठान करने वाले हैं और अनुष्ठान में हम कोई भी पर्सनल रीडिंग नहीं लेंगे। हम्म, क्योंकि हम बारह घंटे का मौन व्रत, चार घंटे की मंत्रा चैंटिंग, एक घंटे का मेडिटेशन, हम्म, मतलब कि हमारा जो पूरा टाइम है ना वो सिर्फ और सिर्फ स्पिरिचुअलिटी में ही बीतेगा नवरात्रि में। तो टाइम बिल्कुल दे नहीं पाएंगे हम, और हो सकता है कि शायद हम जनरल रीडिंग भी बहुत कम लेकर आ पाएँ। हाँ, क्योंकि दिन भर तो मौन व्रत रखेंगे, शाम को मौन व्रत खुलेगा तो हो सकता है कि रीडिंग कर पाएँ, लेकिन पर्सनल रीडिंग नहीं करेंगे, ठीक है। तो अगर आपको पर्सनल रीडिंग बुक करानी है तो आप नवरात्रि के बाद देखना, ठीक है। और नवरात्रि के बाद तो हम बहुत ज़्यादा हायर लेवल पर होंगे। अगर आप लेना चाहें पर्सनल रीडिंग तो ज़रूर ले लेना, हम्म, ठीक है। उसके लिए देखिए हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, पर्सनल रीडिंग के लिए टेलीग्राम नंबर, व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी दी हुई है, आप चाहें तो कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। जय श्री कृष्णा।
ऑप्शन नंबर वन, कैसे हैं आप? I hope आप बहुत स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपने चूज़ किया है इस प्यारे से फ्लावर को। हम्म, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love double one double one में। और आप जानना चाहते हैं कि उनके मन में क्या चल रहा है आपके लिए, और हम बताएंगे कि आपके मन में क्या चल रहा है उनके लिए। हम्म, सबसे पहले साइन और एलिमेंट्स की बात कर लेते हैं। देखिए डियर, जो इधर बहुत स्ट्रॉन्ग साइन है वो है जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, हम्म, मिथुन, तुला, कुंभ राशि, फिर एरीज, लियो, सजिटेरियस, मेष, सिंह, धनु राशि, एयर साइन और fire sign, Taurus, Virgo, Capricorn है लेकिन बहुत कम है, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस भी है, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, वृषभ, कन्या, मकर राशि वाली एनर्जी यहाँ पर थोड़ी सी कम है। हम्म, अब इधर बर्थ मंथ की बात कर लें। हम्म, अच्छा, एक बात हमें थोड़ा सा बता दीजिए आप लोग, जब हम बर्थ मंथ बताते हैं, डेट ऑफ बर्थ बताते हैं और जब हम इनिशियल बताते हैं, तो क्या आप लोगों को अच्छा लगता है? क्योंकि ये सब हमने अभी-अभी शुरू किया है बताना। अगर आप लोगों को अच्छा लगता है तो हम कंटिन्यू करेंगे और अगर नहीं अच्छा लगता है तो नहीं कंटिन्यू करेंगे, छोड़ देंगे यहीं से, ठीक है। तो प्लीज़ कमेंट में बताइए ज़रूर कैसा लगता है, क्या ये जानना सही लगता है आपके लिए? सबसे पहले डेट ऑफ बर्थ की बात कर लेते हैं। हम्म, किसी भी महीने की छब्बीस तारीख, किसी भी महीने की बीस तारीख, किसी भी महीने की सोलह तारीख, उन्नीस तारीख और दो तारीख, आठ तारीख, तीन तारीख, दस तारीख, सात तारीख, पाँच तारीख, हम्म, पाँच तारीख, आठ तारीख, दो तारीख और आठ तारीख बहुत स्ट्रांग है, बारह तारीख, ठीक है। तो किसी महीने की इस डेट में आपका या फिर उनका जन्म हुआ होगा। हम्म, अब हम बर्थ मंथ की बात कर लेते हैं। अगस्त, मई, अगस्त बहुत स्ट्रांग है, मई, मार्च, जी हाँ मार्च, और फरवरी, जून, दिसंबर, जुलाई, हम्म, जुलाई, बस जून जुलाई, ठीक है। तो ये यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ है। इनिशियल की बात कर लेते हैं। आपका नाम भी हो सकता है, उनका नाम भी हो सकता है कि दोनों की, क्योंकि मिक्स एनर्जी है ना, इस वजह से। बी, T N U F P R K M R R L, ठीक है। तो ये यहाँ पर कुछ इनिशियल्स हैं, नेम का फर्स्ट लेटर ये आपका भी हो सकता है और उनका भी हो सकता है। अब देखिए डियर, सबसे पहले हम यहाँ पर आपके पार्टनर की एनर्जी बताने वाले हैं। बड़ी ख़तरनाक एनर्जी है, बड़ी सैड एनर्जी है और आप भी रो देंगे शायद, आप तो रो ही रहे हैं, खैर हम देख रहे हैं। बड़ी दुविधा है, बड़ी कन्फ्यूज़न है, बड़ी परेशानी है, बड़ी दिक्कत है। जैसे कि बहुत हेल्पलेस फील करना, चाह कर भी कुछ ना कर पाना। ऐसा लगता है कि काश कि सब कुछ मेरे बस में होता, काश कि सब कुछ मैं कर पाती, कर पाता, काश काश काश। एक सॉन्ग के थ्रू सुनाए, थोड़ी आसानी होगी समझाने में। हम्म, चलिए आंखें बंद करिए। हम्म, अखियां दे सामने अखियां दे ख्वाब टुट जांदे ने, टुट जांदे ने, तेरे जान बाद दर्द बेहिसाब तड़पांदे ने, तड़पांदे ने। याद तेरी लेके सीने विच बह के, हो याद तेरी लेके सीने विच बह के दिल रोई जांदा है मेरा महबूब किसे होर दा होई जांदा है, मेरा महबूब किसे होर दा होई जांदा है। हम्म? इनका कहने का मतलब है कि मेरी ही आंखों के सामने मेरे जो ख्वाब है वो टूट रहे हैं और मैं कुछ नहीं कर पा रहा हूँ, या फिर मैं कुछ भी नहीं कर पा रही हूँ। ये मेल हो या फिर फीमेल हो, आप जिनके लिए भी देख रहे हैं, लेकिन जब तुम ज़िंदगी में थे ना तो तुम्हारी क्या अहमियत है इसका मुझे अंदाज़ा नहीं था। तुम कितने इम्पॉर्टेंट हो, तुम कितने ज़रूरी हो ज़िंदगी के लिए, मेरी खुशी के लिए, मुझे इसका ज़रा सा भी एहसास नहीं था। लेकिन तेरे जान बाद दर्द बेहिसाब, तड़पांदे ने तड़पांदे ने। तुम चले गए हो ज़िंदगी से, तुम जा रहे हो ज़िंदगी से, तो मेरी साँसें भी जैसे रुक रुक रही हैं, जैसे मेरी साँसें भी मेरा साथ छोड़ रही हैं। तुम्हें पता है, हाँ मैं थोड़ा सा रूड हूँ, हाँ मैं थोड़ा बदतमीज़ हूँ, मैं बहुत लड़ती हूँ तुमसे, मैं बहुत लड़ता हूँ तुमसे, मैं नहीं समझता तुम्हें, नहीं समझती तुम्हें। लेकिन आज बहुत अकेलापन है यार, बहुत अकेलापन है। कैसे बताऊँ तुम्हें? वैसे बताऊँ, मुझे जताने की आदत नहीं है, मैं बता नहीं पाता, मैं बता नहीं पाती। जैसे और लोग अपनी फीलिंग्स, अपने जज्बात कह देते हैं ना, वो सब मुझसे हो नहीं पाता। लेकिन तुम क्या हो, तुम्हारी अहमियत क्या है, तुम्हें खोने के बाद पता चल रहा है। देखिए डियर, हमें ऐसा लगता है कि आप दोनों के दरमियान एज डिफरेंस इशू है, लॉन्ग डिस्टेंस इशू भी है, लेकिन कनेक्शन बहुत स्ट्रॉन्ग था, ठीक है, कनेक्शन बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था, लेकिन बाहरी लोगों का इंटरफेयर बहुत ज़्यादा था। इंटरकास्ट इशू, रिलीजन इशू भी हो सकता है। और इधर हम थोड़ी सी आपकी एनर्जी की बात कर ले, आपके मन में क्या चल रहा है, आपकी ज़िंदगी में क्या चल रहा है। दो कंडीशन, या तो आप अपनी लाइफ में बहुत स्टेबल हो गए हैं, बहुत ही ज़्यादा स्टेबल हो गए हैं, और पहले जो पर्सन थे, जो आपके एक्स हैं, समझ रहे हैं, ये आपको बहुत रुलाते थे, आपको बहुत परेशान करते थे, आपको समझते नहीं थे, कमिटमेंट नहीं देते थे, झूठ पे झूठ बोलते थे, कभी कभी जैसे कि आपको इक्वल गिव एंड टेक की ही नहीं, कभी आपको फर्स्ट प्रायोरिटी दी ही नहीं, आप कितनी इम्पॉर्टेंट रखते हैं इनके लिए, आपकी क्या इम्पोर्टेंस है, आपको कभी फील ही नहीं हुआ। आपको बस ये लगा कि मैं तो बस ज़बरदस्ती इसकी ज़िंदगी में हूँ, वरना मेरी कोई अहमियत है नहीं इसकी ज़िंदगी में। आपने फ़ील किया होगा, आप मेल हो या फिर फीमेल हो, तो हो सकता है कि आपकी किसी से फ्रेंडशिप हो गई हो, आपकी लाइफ में कोई न्यू पर्सन आ गया हो, ठीक है, और जिसको लेकर अभी आप दोनों के दरमियान विवाद चल रहा है। सेकंड कंडीशन, सेकंड कंडीशन कि शायद आपकी शादी आपके फैमिली वाले किसी और से करवा रहे हैं। हाँ, आपकी शादी आपकी फैमिली वाले किसी अच्छे घर में करवा रहे हैं, आप मेल हों या फिर फीमेल हों। तो अभी आपकी शादी की बात सुनकर या फिर आपकी फ्रेंडशिप की बात सुनकर ये इतना टूट गए हैं अंदर ही अंदर, इतना रो रहे हैं, इन्हें समझ में नहीं आ रहा है कि अब इनकी ज़िंदगी इन्हें कहाँ लेकर जाएगी।
हम यहाँ पर देख पा रहे हैं कि जिनके साथ आपकी शादी हो रही है, हो सकता है कि वो फायर साइन के इंसान हों और आप उनसे बातचीत कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन आपके दिल में आज भी ये इंसान बसते हैं जिनके लिए आज आप ये रीडिंग देख रहे हैं। ये आपके एक्स पर्सन हो सकते हैं, एक्स पार्टनर हो सकते हैं। और ये देखिए थोड़ा सा ज़िद्दी टाइप के हैं। इनकी हम एज बता देते हैं, जिस एज ग्रुप के हैं ये ज़्यादातर करके ट्वेंटी फाइव प्लस एज है, ट्वेंटी फाइव से लेके थर्टी फाइव तक, ठीक है। इतनी एज बहुत सारे लोगों की है और thirty five to forty plus, इससे ज़्यादा उम्र के लोग इधर बहुत कम हैं। अब देखिए, इन्हें बस ये है कि आप किसी और के साथ लाइफ में आगे बढ़ रहे हैं। अब आप अगर मैरिड हैं तो अपने हस्बैंड या वाइफ के साथ इन्हें लगता है, ठीक है। अगर आप सिंगल हैं, लाइक आप अनमैरिड हैं, तो आपकी फैमिली आपकी शादी किसी और के साथ करवा रही है, ठीक है। या फिर आप इस वक्त अपने करियर पे फोकस कर रहे हैं और आपकी अभी हाल फिलहाल किसी से दोस्ती हो गई है। कैसे? जब ये आपके साथ बहुत रूड बिहेव कर रहे थे, जब ये आपको इग्नोर कर रहे थे, जब ये दिन प्रतिदिन आपको चीट करते थे, आपको हर्ट करते थे, तो आपको लगता था कि मेरी ज़िंदगी में इतना दर्द क्यों है, कहीं ना कहीं मेरी वजह से ना मैं इस इंसान को इतना इम्पोर्टेंट समझ रही हूँ, इसे इतनी इम्पोर्टेंस दे रही हूँ, इसी वजह से तो मुझे तकलीफ़ दे रहा है। मुझे भी लाइफ में खुश रहने का हक है। तो हो सकता है कि आपकी लाइफ में कोई न्यू पर्सन आ गया हो और उस वक्त जिस वक्त इन्होंने आपको तोड़ दिया था, छोड़ दिया था, तो उस इंसान ने आपका हाथ थामा हो, उस इंसान ने आपको संभाला हो और फिर कुछ दिनों पहले ये भी रो धोकर आपकी ज़िंदगी में आने की कोशिश करने लगे कि मुझे अपना लो, मुझे एक्सेप्ट कर लो, अब मुझसे गलती नहीं होगी, बहुत सारी बातें, हाँ बहुत सारी बातें बताई होंगी उन्होंने कि ये हो गया था, वो हो गया था, मेरी बात समझो, और मैं बहुत मजबूर थी, मजबूर था, बहुत सारे इन्होंने बहानेबाजी बताई होगी आपको, ठीक है। तो आपने ये कहा होगा कि अब मेरी लाइफ में कोई और है। तीन कंडीशन है इधर देखिए रिएट, तीन कंडीशन है। अब आप हमें बताइए कि आपकी कौन सी कंडीशन है। क्या आप अपनी लाइफ में किसी और के साथ आगे बढ़ गए हैं, या फिर आप मैरिड हैं, या फिर आपकी शादी आपके फैमिली वाले किसी और से करवा रहे हैं? क्योंकि यहाँ पर आपकी एनर्जी देखकर हमें यही लगता है कि खुश तो आप भी नहीं हैं, आपको भी इनकी बहुत फ़िक्र हो रही है, आपको भी इनकी बहुत ज़्यादा याद आ रही है, आपको भी लगता है कि मैं क्या करूँ, अब मैं बहुत मजबूर हूँ, मैंने शायद या तो आपने उन्हें कमिटमेंट दे दिया है जो न्यू पर्सन आपकी लाइफ में आए हैं, या फिर अगर आप मैरिड हैं तो आपको लगता है कि मैं अब मैं इससे बात कैसे करूँ, मेरी फैमिली में पता चल जाएगा, बवाल हो जाएगा। जैसे कि दो चीज़ों के बीच, दो रिश्तों के बीच आप जगल कर रहे हैं, आप चीज़ें बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं, आप बहुत परेशान हैं, आपकी स्थिति हैंगमैन जैसी है, लटके हुए हैं बीच में।
जैसे कि मन हो रहा है किसको चूज़ करूँ, किधर जाऊँ, मेरी किस्मत मुझे कहाँ ले जा रही है, ईश्वर मुझसे क्या कराना चाहते हैं, आखिर ये सब क्या हो रहा है। हम्म? कभी-कभी गुस्से में आप बहुत चिड़चिड़े हो जाते हैं, किसी से भी ढंग से बात नहीं करते और कभी-कभी तो आप इनको ब्लॉक भी कर देते हैं, इनसे भी बात नहीं करते। लेकिन जो एक अनकंडीशनल लव होता है ना, जो एक प्रेम होता है ना सच्चा वाला, जो आपने कभी इनसे किया था अपने एक्स पार्टनर से, वो प्रेम बार-बार इनकी याद आपको दिला रहा है, वो प्रेम बार-बार आपको रुला रहा है, बार-बार। जैसे कि ना चाहकर भी इनकी तरफ ध्यान चला ही जाता है, ना चाहकर भी इनकी तरफ मन खिंच ही जाता है। और आप, आप इतने मजबूर हैं कि आप किसी से कुछ कह भी नहीं पा रहे हैं। हो सकता है कि अभी कॉल या मैसेज आप दोनों के दरमियान नहीं हो रहे हैं, नो कांटेक्ट की सिचुएशन है, इन्होंने आपको ब्लॉक किया हो या फिर आपने इन्हें ब्लॉक किया हो, डजेंट मैटर, लेकिन खुश आप दोनों नहीं हैं। आप दोनों ही एक दूसरे के बारे में ही सोच रहे हैं, आप दोनों एक दूसरे की फ़िक्र कर रहे हैं, आप दोनों ही एक दूसरे की फ़िक्र कर रहे हैं। पता है ये जो पर्सन है ना, आप कितने क्यूट थे, कितने मदरली थे, कितने अच्छे थे, कितने केयरिंग थे, इनसे कितना प्रेम करते थे, इनका कितना ख्याल रखते थे। इतने पावरफुल होने के बाद भी आपके अंदर कोई घमंड नहीं था, कोई एटीट्यूड नहीं था, कोई ईगो नहीं था। इन सब चीज़ों की याद इन्हें अब आ रही है और इन्हें वाकई लगता है कि मैंने हीरा खो दिया, मैंने हीरा खो दिया, मैंने उस इंसान को खो दिया जो हमेशा हमेशा मेरा था, जिसने कभी मुझे धोखा नहीं दिया, जिसने कभी मुझसे कोई झूठ नहीं बोला, जिसने हर तरह से मेरे ऊपर खुद को समर्पित कर दिया था। मैंने उस इंसान का दिल तोड़ा। आज ये अपने ही किए पर इतना पछता रहे हैं कि लाइक स्टक हैं बहुत ज़्यादा कि अब मैं क्या करूं। बर्डन लेके, जैसे कि बहुत बर्डन है इनके ऊपर, बहुत बोझ है इनके ऊपर। हो सकता है कि इनके कर्मा अब इनके सामने आ रहे हैं, इनका कर्मा इन्हें रुला रहा है और बहुत ही ज़्यादा रुला रहा है। समझ रहे हैं, इनकी ज़िंदगी में दूर दूर तक खुशियाँ नहीं हैं। एक बार आफ्टर मैरिड आपकी लाइफ में खुशियाँ आ सकती हैं, क्योंकि जिनके साथ आपकी शादी हो रही है, ठीक है, या फिर जो इंसान आपकी ज़िंदगी में न्यू न्यू पर्सन आया है, ये भी कोई ऐसा वैसा इंसान नहीं है, ये भी कोई ऐसा वैसा इंसान नहीं है, इसके साथ भी आपका स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है, समझ रहे हैं। ये भी बहुत अंडरस्टैंडिंग पर्सन है। ये जो पर्सन थे पहले पहले हमेशा ट्रस्ट इशू रखना, गाली गलौज करना, बदतमीज़ी करना, और बिल्कुल ऐसे ऐसा लगता था कि सिर्फ आप ही इनसे प्यार करते हैं, जैसे कि इनकी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी ही नहीं है। आपने कॉल कर दिया तो हाँ ठीक है, बताओ क्या कह रही हो, क्या कह रहे हो, और अगर आपने फ़ोन नहीं किया तो इन्हें होश ही नहीं है। बहुत लेट में रिप्लाई करना, दूसरों के साथ ऑनलाइन रहना, जैसे कि इस इंसान ने आपका खून जलाने में कभी कोई कसर नहीं छोड़ी है।
हमेशा मैं ऑफिस में हूँ, मैं कॉलेज में हूँ, मैं स्टडी कर रही हूँ, मैं स्टडी कर रहा हूँ, फैमिली के साथ हूँ। बहानेबाजी, बात ना करने के लिए बहानेबाजी, दूसरों की बातों को हमेशा इम्पोर्टेंस देना। जैसे कि दूसरों ने अगर आपके बारे में कुछ बोल दिया तो वो सही हो सकता है, इसने सही कहा होगा, इसने सही कहा होगा, फिर उस बात को लेकर आपसे झगड़े करना, इस तरह के वाद विवाद बहुत ज़्यादा। लेकिन अब उन सब चीज़ों का एहसास हो रहा है ना, हो रहा है। कहते हैं कि कर्मों का फल मिलता ज़रूर है, थोड़ा लेट लेट हो सकता है, हो जाता है थोड़ा लेट लपेट, लेकिन मिलता ज़रूर है। अब इन्हें याद आ रहा है कि शुरू शुरू में आप दो आप दोनों जब मिले थे, आप दोनों ने कैसे ख्वाब देखे थे कि आप दोनों की शादी होगी, आप दोनों के बच्चे होंगे, बड़ी हैप्पी सी मैरिड लाइफ होगी, आप दोनों एक दूसरे की कितनी केयर करेंगे, आप लोग कहाँ कहाँ घूमने जाएंगे, कौन कौन से मंदिर दर्शन करने जाएंगे, है ना। आप लोगों ने कभी फ्यूचर प्लानिंग की होगी, अपने बच्चों के नाम रखे होंगे, चिंकी पिंकी, टिंकू मिंटू, है ना, जो भी। तो वो सब कुछ पुरानी बातें याद आ रही, जैसे कि पास्ट में चले गए हों ये। हम्म? काम में इनका मन नहीं लग रहा है। जो भी ये अभी जो भी करते हैं, ये करियर में इनका जो भी है, इनका स्टडी करते हैं, जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं, जो भी, उसमें थोड़ा सा भी मन नहीं लग रहा है इनका, ज़रा सा भी नहीं। और सबसे झगड़े भी हो रहे हैं, खुद पे ही गुस्सा है। खैर आपके लिए कोई गुस्सा नहीं है, अब खुद पे ही गुस्सा निकाल रहे हैं और उस गुस्से में किसी से बातचीत नहीं करना, सबसे झगड़े हो जा रहे हैं। कोई कुछ पूछता है, कोई अच्छे से बात करता है, उसका बहुत रूडली रिप्लाई कर रहे हैं ये। तो ये सिचुएशन है। अब ये लगता है कि वो सॉन्ग है ना, ज़िंदगी इस तरह से लगने लगी, रंग उड़ जाए जो दीवारों से, अब छुपाने को अपना कुछ ना रहा, ज़ख्म दिखने लगे दरारों से। तो अब इनकी ज़िंदगी में ज़ख्म दरारों की तरह दिखने लगे हैं। अब इनकी ज़िंदगी में कुछ भी छुपाने जैसा है नहीं है, और जैसे कि सारे रंग उड़ गए हों, इनकी ज़िंदगी अब बेरंग हो गई हो। और एक बात, जब तक आप इनकी ज़िंदगी में थे तब तक ये दूसरों के पीछे भाग तो रहे थे, लेकिन भागने से इन्हें एक्सपीरियंस भी बहुत हुआ, भागने से इन्हें अनुभव भी बहुत ज़्यादा मिला। पहले इन्हें लग रहा था कि हाँ उधर कुछ है, क्या है ना कि जब आप ज़िंदगी में थे तो इनको लगता था कि आप तो हैं ही, अब आपकी तरफ कोई मिस्ट्री तो है नहीं, मिस्ट्री है दूसरों में, समझ रहे हैं। तो दूसरों की तरफ अट्रैक्शन एक मान लीजिए स्वाभाविक था इनका, ठीक है, क्योंकि आप तो ईजिली अवेलेबल थे और, और लोग ईजिली अवेलेबल नहीं होते हैं। आपको पता है कि इंसान उसी चीज़ की तरफ अट्रैक्ट होता है जो उसे आसानी से ना मिले, जिसे पाने में थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशंस हो। हम्म, तो इसे ये लग रहा था, इन, इन्हें ये लग रहा था कि आप तो कहीं नहीं जा रहे, आप तो हैं ही, तो क्यों ना औरों की तरफ जाया जाए। लेकिन औरों के पास जा जाकर इन्हें अनुभव बहुत अच्छे अच्छे मिले कि आज के टाइम में जब तक पैसा जेब में तब तक ही है यार, और जैसे ही पैसे ख़त्म प्यार हुआ बेकार। हम्म, तो इन्हें पता चल गया आज के टाइम में अगर आपके पास पावर है, पैसे हैं, अच्छी रेपुटेशन है, आप अच्छे दिखते हैं, तो दुनिया ऐसे भागेगी आपकी तरफ, लड़की हो फिर लड़के ऐसे भागेंगे जैसे कि गुड़ की तरफ चींटे और चींटियाँ भागते हैं, मक्खियाँ भागती हैं। हम्म, गुड़ तो एक ही है, मिठाई तो वही है। तो इन्हें तब लगता था कि वाह मेरी तरफ बहुत लोग अट्रैक्ट होते हैं, बहुत लोग अट्रैक्ट होते हैं। तब ये आपकी बेकदरी कर रहे थे, तब ये आपकी बेकदरी कर रहे थे। लेकिन फिर जब आप ज़िंदगी में आगे बढ़ गए, फिर धीरे धीरे ये खाली भी हो गए, गुड़ ख़त्म हो गया, अब इनके पास गुड़ है नहीं, अब ये खाली हैं, रिक्त हैं। तो अब कोई चींटी चींटा, अब कोई मक्खी मंडराती नहीं है इनके आसपास। तो इनको लगता है कि सब पैसों का खेल था, सिर्फ वही इंसान था जो बिना पैसों के मेरी ज़िंदगी में जुड़ा हुआ था, सिर्फ वही था जो अनकंडीशनल लव देता था, जो कभी जो डिमांडिंग नहीं था कि मुझे ये चाहिए मुझे वो चाहिए। जो मैं अगर उससे प्यार से बात भी कर लूँ तो उस बात पे भी खुश रहता था, उतने में ही वो खुश रहता था। और मैंने तभी तो इन्हें आज खुद पर ही अफसोस है। ये अब किसी और को दोष नहीं दे सकते, किसी और को ब्लेम नहीं कर सकते, क्योंकि कमी इनकी है, गलती इनकी है। इस वजह से किसी को क्या कह सकते हैं बताइए, कुछ नहीं कह सकते ना। तो आज खुद पे ही रो रहे हैं ये, आपको कुछ नहीं कह रहे हैं ये। बस इन्हें यही लगता है कि मेरा महबूब किसी और दा हो ही जाता है, अब आप किसी और के हो रहे हैं। अब देखिए, अगर आप मैरिड हैं, पहले आप अपने हस्बैंड या वाइफ के साथ खुश नहीं थे, अभी भी खुश नहीं हैं, लेकिन आप इनके साथ लाइफ में आगे बढ़े ये सोचकर कि हो सकता है कि ये इंसान मुझे समझे, लेकिन कुछ दिन तो प्यार परवान चढ़ा, उसके बाद ये बदल गए। तो फिर आपको ये लगा कि ऐसे धोखेबाज इंसान के लिए आप कब तक इनका इंतज़ार करेंगे। आपकी जब फैमिली है तो अब आप अपनी फैमिली की तरफ लौट गए वापस। तो अब इन्हें यही लगता है कि अब आप अपने हस्बैंड या वाइफ के साथ बहुत खुश हैं, बहुत स्वस्थ हैं, मस्त हैं, अब आपको इनकी कोई परवाह नहीं है। या फिर जो इंसान आपकी लाइफ में आया है न्यू न्यू सेकेंड कंडीशन, तो इन्हें लगता है कि उस न्यू पर्सन के साथ आप बहुत मस्त हैं और कहीं ना कहीं मेरी गलती की वजह से, इन्हें गलती का एहसास तो है, एक बात तो है कि इन्हें एहसास हो चुका है कि सब कुछ मेरी गलती की वजह से हुआ है। कुछ लोग होते हैं ना जो आपको ही ब्लेम करेंगे, मानेंगे नहीं कि मेरी गलती है, लेकिन इन्होंने मान लिया कि मेरी गलती की वजह से सब कुछ हुआ है, ठीक है। और जो दूसरी थर्ड कंडीशन है वो ये कि शायद आपकी फैमिली आपकी शादी अब कहीं और करवा रही हो, आपने बहुत इंतज़ार किया इनका, आपने बहुत कहा इनसे कमिटमेंट के लिए, एक्शन लेने के लिए, फैमिली में बात करने के लिए। लेकिन उस टाइम पर ये भाई बाहर की दुनिया में मस्त थे। हम्म, उस वक्त इन्हें लग रहा था कि आप तो कहीं जाने वाले नहीं हैं और क्या फ़ायदा, जब तक बाहर की ज़िंदगी में आनंद आ रहा है तब तक बाहर ही जी लेते हैं। लेकिन खो दिया ना वक्त, कहते हैं वक्त पे जो करना है कर लो, वरना वक्त कभी किसी के लिए रुकता नहीं है। और आज ये आपको खोकर बहुत परेशान है, बहुत रो रहे हैं, बहुत बर्डन फील कर रहे हैं। इधर आप कहीं ना कहीं इनकी एनर्जी से आप भी प्रभावित हो रहे हैं, आपको भी बुरा लग रहा है, आपको भी लग रहा है कि आप इनका रोना देख नहीं पा रहे हैं, बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन अब आपको लगता है कि अब आप इनके लिए किसी और को धोखा नहीं देंगे, अब आप इनके लिए जैसे कि किसी और के साथ चीट नहीं करेंगे, चाहे आपकी फैमिली हो, चाहे आपके फ्यूचर स्पाउस हो, आपके हस्बैंड वाइफ हो, या फिर कोई न्यू पर्सन आया हो जो आपकी लाइफ में, ठीक है। आपको लगता है कि सामने वाला इंसान मेरी कितनी कद्र करता है, सामने वाला इंसान मुझे कितना प्यार करता है और इस इंसान ने हमेशा मुझे चीट किया, तो इसके लिए मैं क्यों वही करूँ जो उसने मेरे साथ किया था। कभी जब आप इनके लिए रोते थे तब ये दूसरों की तरफ भागते थे, और आज जो सामने वाला इंसान है वो आपको प्यार करता है और आप उसको चीट करके इनके लिए परेशान हो तो अच्छा नहीं होगा ना। अब देखिए, कुछ लोगों के लिए जो शायद चाहते हैं इनके साथ ही, अपने एक्स के साथ ही आगे बढ़ना, शायद आप इनके साथ twin soul connection, soulmate connection feel करते हो, तो डियर यहाँ पर कुछ एंजेलिक गाइडेंस है आपके लिए। एंजल्स आपसे कहना चाहते हैं कि देखिए, किस्मत एक बार आप दोनों को फिर से मिलाएगी। हम्म, अभी अलग हो गए हैं आप दोनों, कहीं ना कहीं इसमें एंजल्स का बहुत बड़ा हाथ था, समझ रहे हैं, क्योंकि एंजल्स चाहते थे कि आप अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट पर ध्यान दें, आप इस इंसान के लिए अपनी इज्जत ना गंवाएं, आप इस इंसान के लिए, इस इंसान के लिए जिस तरह रो रहे थे ना, वो ईश्वर को, आप जिन्हें भी मानते हैं उनसे देखा नहीं जा रहा था, और इसी वजह से ईश्वर ने ये सब कुछ किया आपके जीवन में, ठीक है। तो ईश्वर आपसे कहना चाहते हैं कि अगर आप चाहते हैं कि ये आपको दोबारा मिले तो आपको अपनी सेल्फ ग्रोथ करनी होगी। एक बार तो किस्मत आप दोनों को फिर से एक दूसरे के आमने सामने लाएगी, लेकिन तब तक बहुत कुछ बदल चुका होगा। अगर ये सुधर जाएंगे तो हो सकता है इन फ्यूचर आप दोनों के दरमियान कुछ ठीक हो जाए, ठीक है। और अगर ये ऐसे ही रहते हैं, नहीं बदलते हैं, नहीं सुधरते हैं, तो ये जहाँ है वहीं रहेंगे, लेकिन आप अपनी लाइफ में बहुत आगे तक पहुँचेंगे। हर तरह से आप अपनी लाइफ में सक्सेस हासिल करेंगे, सक्सेस हासिल करेंगे, स्पिरिचुअल लाइफ में भी आपकी ग्रोथ होगी। लेकिन आपको किसी भी तरह से स्ट्रेस नहीं लेना है। हो सकता है कि आपको पिंच कर रहे हों कि तुमने मुझे धोखा दे दिया, तुम मुझे क्यों छोड़ कर जा रहे हो, तो आपको कहीं ना कहीं स्ट्रेस हो रहा है, बार बार इनकी तरफ आपका ध्यान जा रहा है। तो एंजल्स कह रहे हैं कि इग्नोर करिए इन्हें। उस टाइम पर इन्हें ख्याल नहीं आया था जब ये आपके साथ इस तरह सब कुछ कर रहे थे। तो अब आपको भी इनके बारे में सोचकर रोना नहीं है, ठीक है, लाइफ में आगे बढ़ना है।
अपने करियर के बारे में सोचना है, अपनी ज़िंदगी के बारे में सोचना है, ठीक है। आई होप कि आप समझ गए होंगे। जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में मत सोचिए, क्योंकि डियर लोगों का काम कहना ही होता है, वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे। और आपको लोगों की नहीं अपनी परवाह करनी है, अपने खुशियों की परवाह करनी है। और देखिए, अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप इस चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट भी कर सकते हैं, ठीक है। जय श्री कृष्णा। ऑप्शन नंबर टू, कैसे हैं आप? आई होप आप बहुत स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love double one double one में। डियर, आपने इस फ्लावर को चूज़ किया है जो कि बहुत प्यारा है और आप जानना चाहते हैं कि आपके पार्टनर के मन में क्या चल रहा है आपके लिए, और हम बताएंगे कि आपके मन में भी क्या चल रहा है आपके पार्टनर के लिए, मतलब कि आप दोनों के मन में क्या चल रहा है इस वक्त एक दूसरे को लेकर, ठीक है। तो सबसे पहले हम साइन और एलिमेंट्स की बात कर लेते हैं। कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि बहुत स्ट्रांग है, ठीक है। उसके बाद है टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, वृषभ, कन्या, मकर राशि, हम्म। उसके बाद है यहाँ पर जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, हम्म, मिथुन, तुला, कुंभ राशि, एरीज, लियो, सजिटेरियस भी है, मेष, सिंह, धनु राशि। मतलब कि इस रीडिंग में सारे साइन और एलिमेंट्स बराबर हैं। बर्थ मंथ की बात करें, बर्थ मंथ अगस्त, जुलाई, जुलाई बहुत स्ट्रांग है, सितंबर, जून भी है, जून, मार्च, मार्च, फरवरी, फरवरी बहुत स्ट्रांग है, जून बहुत स्ट्रांग है, नवंबर, हम्म, नवंबर, ये यहाँ पर बर्थ मंथ्स हैं, ठीक है। अब डेट ऑफ बर्थ की बात करें, किसी भी महीने की पाँच तारीख, चौदह तारीख, तेईस तारीख, किसी भी महीने की आठ तारीख, सत्रह तारीख, पच्चीस तारीख, उनतीस तारीख, छब्बीस तारीख, सात तारीख, बाईस तारीख, तीन तारीख, बारह तारीख, दो तारीख, इक्कीस तारीख, ठीक है। ये यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ है। अब इनिशियल की बात करें, C A T N N, ठीक है, एन आर एस वी, वी ओ जी, ये यहाँ पर इनिशियल्स हैं। इसमें से आपके नेम का भी फर्स्ट लेटर हो सकता है और आपके पार्टनर के नेम का भी फर्स्ट लेटर इसमें हो सकता है। अब इधर जो एनर्जी है, ये जो आपके पार्टनर के मन में चल रहा है आपको लेकर, ठीक है, इससे एक सॉन्ग के थ्रू बताएं। हम्म, आपको अच्छा लगेगा और हमें समझाने में आसानी होगी, ठीक है। जितनी दफ़ा देखूं तुम्हें धड़के ज़ोरों से, ऐसा तो कभी होता नहीं मिलके गैरों से। जितनी दफ़ा देखूं तुम्हें धड़के ज़ोरों से, ऐसा तो कभी होता नहीं मिलके गैरों से। दूर जाना नहीं, तुमको है कसम, खुद से ज़्यादा तुम्हें चाहते हैं सनम। दूर जाना नहीं, तुमको है कसम, खुद से ज़्यादा तुम्हें चाहते हैं सनम। दिल में जो भी है तेरा ही तो है, दिल में जो भी है तेरा ही तो है, चाहे जो मांग लो रोका किसने है, कत्ल अगर करना हो करना धीरे से, उफ भी नहीं निकलेगी मेरे होठों से, दूर जाना नहीं तुमको है कसम, खुद से ज़्यादा तुम्हें चाहते हैं सनम। समझ रहे हैं? ये इनके मन में चल रहा है कि जितनी दफ़ा देखूं तुम्हें धड़के ज़ोरों से, ऐसा तो कभी होता नहीं मिल के गैरों से, दूर जाना नहीं तुमको है कसम, खुद से ज़्यादा तुम्हें चाहते हैं सनम। इधर दो कंडीशन निकल कर आ रही हैं, या तो आप मैरिड हैं और या तो ये पर्सन मैरिड है। मतलब कि आप में से कोई एक मैरिड है, या तो हो सकता है कि दोनों ही मैरिड हों, ठीक है। लेकिन ये जो पर्सन है ना, ये आपसे बहुत ही ज़्यादा प्रेम करने लगे हैं, प्यार करने लगे हैं। अब देखिए, अगर आप मैरिड हैं, हम्म, अगर आप मैरिड हैं तो ये सोचते तो हैं कि आपके साथ ज़िंदगी में आगे बढ़ें, आपके साथ शादी करें, आपके साथ हैप्पी मैरिड लाइफ जिएं, लेकिन एक जगह पर आके रुक जाते हैं जब ये देखते हैं कि आप मैरिड हैं और इन फ्यूचर कितना बवाल होगा, हो सकता है कि आपके बच्चे हों। और अगर ये मैरिड हैं तो इनको लगता है कि अगर मैं ऐसा करती हूँ या फिर ऐसा करता हूँ, लाइफ में आपके साथ ये आगे बढ़ते हैं तो फिर इनका क्या होगा। क्योंकि देखिए, ये एक ऐसे इंसान है जो कभी भूल से भी किसी को तकलीफ़ नहीं दे सकते, ये समझ लीजिए। ये सपने में भी नहीं सोच सकते कि इनकी वजह से कोई हर्ट हो, इनकी वजह से किसी को तकलीफ़ हो। ये खुद रो लेंगे, खुद को हर्ट कर लेंगे, खुद को दर्द दे देंगे, लेकिन कभी किसी और को दर्द देने के बारे में सोच भी नहीं सकते। ये एक ऐसे इंसान हैं। इन्होंने कभी सोचा नहीं था कि आपसे प्यार हो जाएगा। हमें ऐसा लगता है कि आप में से बहुत सारे लोग सोशल मीडिया के थ्रू मिले हैं, बहुत दूर लंबा डिस्टेंस है आप दोनों के दरमियान, आसपास नहीं रहते हैं, समझ रहे हैं, लॉन्ग डिस्टेंस है और थोड़ा सा एज डिफरेंस भी है।
लेकिन जिसे प्यार कहते हैं, जैसे कि जितनी दफ़ा देखूं तुम्हें, इन्होंने फील किए एक बात कि जब से ये आपसे मिले हैं, जिस तरह का खिंचाव ये आपके लिए महसूस कर रहे हैं, इन्होंने आज तक कभी किसी के लिए नहीं किया। आपसे सुंदर, आपसे अच्छे, आपसे स्मार्ट, गुड लुकिंग लोग इनकी ज़िंदगी में आए, लेकिन जो इन्हें आपके लिए फील हो रहा है वो आज तक ये कभी किसी के लिए नहीं कर पाए। हम बता रहे हैं इसका एक रीज़न है, क्योंकि आप बहुत स्पिरिचुअल पर्सन हैं, आप शायद बहुत धार्मिक या फिर आध्यात्मिक हैं। और पता है आपका जो ऑरा है, आपका जो आभा मंडल है वो बहुत स्ट्रांग है, जैसे कि पॉजिटिविटी से भरा हुआ है। और आपके अंदर अट्रैक्शन पावर बहुत गजब की है। आप एक मैग्नेट की तरह हैं, आपकी जो पर्सनालिटी है ना वो एक मैग्नेट की तरह है। जैसे कि मजिशियंस होते हैं ना, जिनकी बातों को सब ऐसे सुना करते जैसे पागलों की तरह, वो है मजिशियन, वो जादूगर हैं। ऐसे ही आपको एक जादूगर सा समझते हैं कि क्या है ऐसा आपके अंदर। दिखने में आप बिल्कुल नॉर्मल हैं, ऐसा भी कुछ नहीं कि बहुत कुछ, लेकिन फिर भी पता नहीं, नहीं लगता है कि ऐसा क्या है इसमें जो मैं इसकी तरफ खींचा जा रहा हूँ या फिर खींची जा रही हूँ। मैं क्यों खुद को नहीं समझा पा रही हूँ, नहीं समझा पा रहा हूँ। जबकि इन्हें लगता है कि कोई फ्यूचर नहीं है हमारा, या तो आप मैरिड हैं या फिर ये मैरिड हैं, और इन्होंने सपने में कभी किसी को दर्द देने के बारे में नहीं सोचा। तो इन्हें लगता है कि ऐसा क्या है, मैं क्या करूं। तो पता है, हो सकता है कि ये कभी-कभी आपको गुस्से में ब्लॉक कर देते होंगे, आपको बिना ही बताए आपको ब्लॉक कर देते हैं कि मैं इससे दूर चला जाऊंगा, मैं इससे दूर चली जाऊंगी और फिर देखते हैं क्या होगा। ये अपने आप को बहुत स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश करते हैं कि मुझे नहीं करना है सब कुछ, मुझे इससे दूर जाना है और मुझे कैसे भी अपनी फैमिली के बारे में सोचना है, अपने करियर के बारे में सोचना है। या फिर अगर आप मैरिड हैं तो इन्हें लगता है कि मैं क्यों एक शादीशुदा इंसान की ज़िंदगी ख़राब करूं, मुझे चले जाना चाहिए, लेकिन ये रह ही नहीं पाते। जैसे कि अगर ये आपको ब्लॉक कर देते हैं ना तो इन्हें घबराहट होने लगती है, हम्म, इन्हें घुटन सी महसूस होने लगती है। और फिर, फिर ये जल्दी से दो तीन दिन बाद अपने आप को बहुत कंट्रोल करेंगे, फिर आपको अनब्लॉक कर देते हैं। अक्सर रात में ही आपको अनब्लॉक करते हैं, सिर्फ और सिर्फ आपका लास्ट सीन चेक करने के लिए कि आप इस वक्त ऑनलाइन हैं या फिर आपका लास्ट सीन क्या है, समझ रहे हैं। और अगर कभी आप अपना लास्ट सीन हाइड कर देते हैं तो इन्हें बहुत गुस्सा आता है, भले आपको बताते ना हो। आपको भी लगता होगा कभी-कभी कि आखिर ये आदमी कर क्या रहा है, ये इंसान चाहता क्या है, हाँ ये क्या चाहता है। वो एक डायलॉग सुना था हमने, पहले ब्लॉक करना फिर अनब्लॉक करना।
फिर लास्ट सीन चेक करना, फिर ब्लॉक कर देना। ये रिश्ता क्या कहलाता है भैया, क्या कहलाता है ये रिश्ता, कौन सा रिश्ता है ये? तो ऐसे ये भी करते हैं। अब ये देखिए, ये इतना खिंचाव सिर्फ और सिर्फ आपके अच्छे नेचर, आपकी स्पिरिचुअलिटी, आपका प्रेम, आपका बिहेवियर, इन सब चीज़ों की वजह से खिंचाव महसूस कर रहे हैं। और जो आप इंसान को अनकंडीशनल लव देते हैं ना, आप जो इंसान की परवाह करते हैं, जो केयर करते हैं, इन सब चीज़ों की वजह से ये आपके दोस्त हों, आपके ऑफिस फ्रेंड हों, आपके कॉलेज फ्रेंड हों, आपके बॉस हों, आपके असिस्टेंट हों, आपके नेबर हों, कुछ लोगों के लिए जो भी हैं ये, पर जैसा आपके लिए फील किया इन्होंने आज तक कभी किसी के लिए किया नहीं है। हाँ, लेकिन फिर ये अपने आप को पीछे खींचते हैं कुछ चीज़ों के लिए, अपने आप को पीछे खींचते हैं, कभी-कभी बहुत स्टक हो जाते हैं, आपको ही मैनिफेस्ट करते रहते हैं, आपके बारे में सोचते रहते हैं, सोशल मीडिया पर आपको स्टॉक करने की कोशिश करते हैं, हर जगह आपको देखते हैं। लेकिन पता है, ये फीलिंग्स छुपाते हैं, ये अपनी फीलिंग्स छुपाते हैं, इनके मन में जो होता है वो बताते नहीं आपसे कि मेरे मन में क्या है। और देखिए, ये एक ऐसे इंसान है जिनके लिए आप देख रहे हैं, ये सिचुएशंस को गॉड के ऊपर छोड़ना सही समझते हैं। जैसे कि इन्हें बहुत घबराहट होने लगती है ना कि नहीं रह पा रहे, नहीं रह पा रहे, तो फिर अनब्लॉक कर देते हैं, कहते हैं जो होगा सो देखा जाएगा। लेकिन ये आपसे प्यार बहुत करते हैं और अभी इन्हें ये लगता है कि अगर आप मैरिड हैं कि क्या पता अगर ये आपके लिए एक्शन ले लें इन फ्यूचर, पता नहीं आप इनका साथ दो या फिर ना दो। हम्म? वैसे तो ये आपके साथ फैमिली बनाना चाहते हैं, वैसे तो ये आपके साथ ऐसा कंप्लीशन महसूस करते हैं जैसा कि आज तक इन्होंने कभी किया नहीं है। एक होता है रूह का सुकून, आत्मा का सुकून, ऐसा रिश्ता महसूस करते हैं आपके साथ। और इन्हें लगता है बस कुछ भी हो जाए ये मेरा हो जाए, मतलब इन्हें लगता है कि मेरे हिस्से की जो खुशियां हैं ना वो इधर उधर बांट दो, लेकिन ये इंसान मुझे दे दो। ये ईश्वर से प्रे करते हैं। और यहीं पर हम आपकी एनर्जी देखें तो हमें लगता है कि आप इनके साथ ट्विन सोल कनेक्शन, तो कुछ लोग सोलमेट कनेक्शन फील करते हैं। आप में से बहुत सारे लोग हैं जिनकी स्पिरिचुअल जर्नी ही इनके आने के बाद स्टार्ट हुई है। जी हाँ, इनके आने के बाद ही आपने मेडिटेशन को जाना, manifestation को जाना, स्पिरिचुअलिटी को जाना, स्पेशली tarrot reading को जाना। हाँ, और आप भी जैसे कि दोनों एक दूसरे के लिए सेम चीज़ें फील कर रहे हो, आप भी इनके साथ मैरिड लाइफ जीना चाहते हो, लेकिन समस्याएं बहुत हैं, समस्याएं बहुत हैं। कभी-कभी समस्याओं के बारे में सोचकर आपको भी रोना आ जाता है, आपको लगता है कि मेरी ज़िंदगी मुझे कहाँ ले जा रही है, मैं कहाँ फंसी हूँ, मैं कहाँ फंसा हूँ, अब मैं क्या करूँ।
अब देखिए, अगर आप मैरिड हैं तो भी आप हमें बताना, आप अनमैरिड हैं तो भी हमें बताना। हो सकता है कि एज डिफरेंस इशू हो आप दोनों के दरमियान बहुत ज़्यादा, लेकिन आप एक ऐसे इंसान हैं जो वाकई बहुत ही ज़्यादा ईश्वर के प्रति समर्पित हैं। आप ईश्वर के प्रति इस कदर समर्पित हैं कि मेरी अपनी कोई इच्छा नहीं है। मैं ये चाहती तो हूँ कि ऐसा हो, लेकिन अगर आपको लगता है कि वो मेरे लिए ठीक नहीं है तो आप जो चाहो कर सकते हो। जैसे कि आज तक अपनी आपने अपनी ज़िंदगी ईश्वर के हिसाब से ही जी है। और पता है, आप एक बहुत पावरफुल सोल है, बहुत ही ज़्यादा। और इनके आने से आपने अपनी लाइफ में एक सडन चेंज देखा है। पहले आप पॉजिटिव तो थे, अंदर से कहीं ना कहीं स्पिरिचुअल भी थे, लेकिन आपको मेडिटेशन वगैरह इन चीज़ों के बारे में कुछ खास पता नहीं था, आप जानते नहीं थे। आपको लगता था हाँ मंत्रा चैंटिंग करना, कीर्तन भजन करना, पूजा पाठ करना, मंदिर जाना, यही सब कुछ होता है। लेकिन अब अब आपकी ज़िंदगी में kundalini क्या होती है, चक्रा क्या होते हैं और ग्रेटिट्यूड मेडिटेशन क्या होता है, नवेना प्रेयर क्या होती है और बहुत सारे मेडिटेशंस के बारे में आप जान गए हैं, चक्रों के बारे में जान गए हैं। जैसे कि शायद इनके आने के बाद आपकी स्पिरिचुअल जर्नी स्टार्ट हो गई है और कहीं ना कहीं आप उसमें ग्रोथ हासिल भी कर रहे हैं, आप उसमें सक्सेस भी पा रहे हैं। लेकिन आप भी अपनी ज़िंदगी में कुछ चीज़ों को लेकर बहुत स्टक हैं, बिल्कुल इनकी तरह। कभी-कभी आप दोनों ही एक दूसरे से बहुत झगड़े करते हो, बातचीत करना बंद कर देते हो। और अभी हमें ऐसा लगता है कि शायद बातचीत कुछ लोगों की बंद है, लेकिन कुछ लोगों की हो रही है पर कम हो रही है। जैसे ज़िंदगी के किसी निष्कर्ष पर आप दोनों नहीं पहुंच पा रहे हैं कि क्या डिसीजन लें, किस तरह से लाइफ में आगे बढ़ें, क्या करें। आपको लगता है कभी-कभी कि कहीं ऐसा तो नहीं कि ये एक तरफा प्यार हो। कभी-कभी ये जब गुस्से में आपको ब्लॉक कर देते हैं ना, तो आपको लगता है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि एक तरफा प्यार हो, सिर्फ मैं ही प्यार करती हूँ। लेकिन कहते हैं कि समाज की, परिवार की, धर्म की, जाति की जो बेड़ियाँ होती बड़ी स्ट्रांग होती हैं। और आप लोगों के ऊपर जो बेड़ियाँ हैं, जो जंजीरें हैं ना, वो कुछ ऐसी ही हैं कि जैसे कि समाज के बारे में बहुत ज़्यादा सोचना, इस वजह से स्टक है, एनर्जी बंधी हुई है और चाह कर भी आप दोनों अपने बारे में नहीं सोच पा रहे हैं। आपको लगता है कि अगर आप लोग अपने बारे में सोचें, कहीं ऐसा ना हो कि लोग आपको सेल्फिश बोल दें। आप लोगों को समाज का बहुत डर है, लोगों का बहुत डर है और आपको कभी-कभी लगता है कि ये इक्वल गिव एंड टेक नहीं करते, लेकिन फिर कभी-कभी लगता है यही तो है जो मुझे समझता है।
कभी-कभी इनकी बहुत सारी बातें आपको बहुत अच्छी लगती तो कभी-कभी बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। कभी-कभी आपको लगता है कि काश ये मेरे लिए एक्शन ले लेता, जो होगा वो देखा जाएगा। लेकिन फिर आप भी अपने परिवार के बारे में सोचने लगते हैं। हाँ, देखिए, आप दोनों ही एक ऐसी आत्मा है जो कभी भी भूल से कभी किसी को हर्ट नहीं कर सकते। खुद का दिल तोड़ लेंगे, खुद को दर्द दे लेंगे, अकेले में रातों में रो लेंगे, दोनों अपने अपने आंसू छुपा लेंगे, एक दूसरे से शेयर भी नहीं करेंगे कि हम तुम्हारे लिए रो रहे थे। बहुत सारे लोग तो ऐसे हैं जो अपनी फीलिंग्स ऐसे ही हाइड करते हैं, रो लेते हैं, लेकिन बताते भी नहीं हैं। और जब आप दोनों एक दूसरे से बात करते हैं तो जैसे कि एक दूसरे को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं, एक दूसरे को ये जताना चाहते हैं कि हाँ ठीक है, लाइफ में आगे बढ़ना चाहिए, बिल्कुल, और नॉर्मली बात करते हैं। तो फिर कभी-कभी आपको लगता है कि शायद ये सीरियस नहीं है, और जब आप, आप दोनों एक ही जैसे हैं तभी हमें लग रहा है कि कुछ लोगों को तो hundred percent twin soul connection है। अब देखिए, ये जो आपके डिवाइन काउंटर पार्ट हैं, अगर आपको लगता है कि ट्विन सोल कनेक्शन है तो ये पता है मैच्योर एनर्जी में है, ये लो लेवल की एनर्जी में नहीं है, ये, ये मीडियम लेवल की एनर्जी में है, न बहुत हाई लेवल पर है न बहुत लो लेवल पर है, समझ रहे हैं। लेकिन हाँ, इन्हें लगता है कि जिस दिन इन्होंने आपको खो दिया वो उनकी ज़िंदगी का सबसे बुरा दिन होगा। ये अपनी असमर्थता के लिए अपने आप को ज़िंदगी भर कोसेंगे कि जो मुझे चाहिए था ज़िंदगी में वो, वो मैं पा ना सका, वो मैं पा ना सकी। जिसके साथ मुझे कंप्लीशन महसूस होता था, जिसके साथ मुझे खुशी महसूस होती थी, जिसके साथ मुझे लगता था कि मेरी लाइफ बहुत हसीन होगी, बहुत रंगीन होगी, लेकिन उसके लिए मैं एक्शन ना ले सकी, उसके लिए मैं एक्शन ना ले सका। इन्हें लगता है कि मुझे ज़िंदगी भर पछतावा होगा इस चीज़ का, ज़िंदगी भर ये अफसोस करेंगे, गिल्ट करेंगे आप खो देने के लिए। लेकिन हम बता रहे हैं कि या तो फैमिली इशू बहुत स्ट्रांग है या तो आप दोनों में से कोई एक मैरिड है। ये भी पता है एक मिरेकल के वेट में बैठे हुए हैं, ये भी कहीं ना कहीं एक चमत्कार का इंतज़ार कर रहे हैं। और अभी हम बताएं, अभी तो ये कहीं जाने के बारे में सोच रहे हैं, कहीं शिफ्ट करने के बारे में सोच रहे हैं। हाँ, अब ये कहाँ जाने के बारे में सोच रहे हैं ये हमें पता नहीं चल पा रहा है, लेकिन ये इतना समझिए कि कहीं जाने के बारे में तो सोच रहे हैं। अगर ये आपसे दूर रहते हैं तो एक बार ये आपसे मिलने के बारे में सोच रहे हैं। हम्म, अगर आपके आसपास रहते हैं तो इस वक्त आपसे डिस्टेंस क्रिएट करना चाहते हैं, जिससे ये किसी की ज़िंदगी बर्बाद ना हो और सब कुछ लाइफ में अच्छा हो जाए। समझ रहे हैं, क्योंकि फैमिली को ना प्रॉब्लम हो ना आपको प्रॉब्लम हो, ये कुछ ऐसा चाहते हैं, कभी किसी को हर्ट नहीं करना चाहते भूल से भी, इतना समझिए आप।
तो डियर, प्यार आप दोनों एक दूसरे से जी जान से ज़्यादा करते हैं, सोल लेवल का कनेक्शन फील करते हैं, लेकिन आपकी तरफ से बहुत ही ज़्यादा हाई लेवल की एनर्जी हमें नज़र आ रही है। जैसे कि आप इनको वाकई भगवान सा मानने लगे हैं। आपको लगता है कि आपकी साँसें इनको देख कर चलती हैं। जितना समर्पण आपका इनकी तरफ है उतना खैर इनका नहीं है। हो सकता है कि ये एक बार अपने आप को कंट्रोल कर ले, लाइक अपने आप को संभाल लें, लेकिन आपको देखकर लगता है कि आप अपने आप को शायद संभाल नहीं पाएंगे। अब ये आप हमें बताएंगे कि आप मैरिड हैं या फिर ये मैरिड हैं, क्योंकि फैमिली इशू बहुत स्ट्रांग है और आप में से कोई एक मैरिड है और इसी वजह से फैमिली इशू स्ट्रांग है। इसी वजह से इन्हें लगता है कि हमारा कोई फ्यूचर नहीं है और इसी वजह से आपसे दूर जाने की कोशिश करते हैं, आपको भूलने की कोशिश करते हैं, लेकिन भुला तो ये भी नहीं पाते हैं, भुला तो ये भी नहीं पाते। और फिर वही तो कहते हैं कि कभी ब्लॉक करना, कभी अनब्लॉक करना, कभी गुस्से में दूर चले जाना, कभी दस दस दिन तक बात ना करना, ऑन ऑफ की सिचुएशन इनकी चलती रहती है। और पता है, जब भी ये आपको रुलाते हैं, जब भी आपको हर्ट करते हैं ना, दिल बहुत मजबूत कर कर कहीं ना कहीं ये आपको ये भी साबित करना चाहते हैं कि आप इन्हें बुरा समझने लगो, आप इन्हें भूलने की कोशिश करो, आप लाइफ में आगे बढ़ने की कोशिश करो, क्योंकि हमारा कोई फ्यूचर नहीं है, हम दोनों साथ में कभी नहीं रह सकते, हम कभी भी, हमारी फैमिली हमारे रिश्ते को कभी एक्सेप्ट नहीं करेगी और फैमिली का दिल दुखाकर हम दोनों कभी खुश नहीं रह सकते। तो हो सकता है कि अभी हाल फिलहाल भी ऐसा ही कर रहे हो, बातचीत ना कर रहे हो, तो आपको रातों में नींद नहीं आती, आप भी बहुत ज़्यादा रोते हैं कि पहले क्यों मिलाया। ईश्वर से आप बोलते हैं कि पहले क्यों मिलाया था आपने, ना मिलाते ज़िंदगी अच्छी तो चल रही थी, हम खुश थे, सब ठीक था, लेकिन अब रहा नहीं जा रहा, अब कैसे सब कुछ, कैसे सब कुछ मैनेज करें, कैसे क्या करें। तो ईश्वर आपसे कहना चाहते हैं, मेरे प्यारे बच्चे, आपकी लाइफ में जो भी समस्याएं हैं उनका समाधान हो सकता है, थोड़ा सा वक्त लगेगा, थोड़ा सा वक्त लगेगा, लेकिन आप इनकी वजह से अपनी स्पिरिचुअल जर्नी पर कोई असर मत पड़ने दीजिए। समझ रहे हैं? आपको अपना मेडिटेशन, अपना manifestation फर्स्ट प्रायोरिटी पे रखना है। समझ रहे हैं? सबसे पहली इम्पोर्टेंस आपको उसी को देनी है, क्योंकि, क्योंकि यही एक ऐसा ज़रिया है कि हो सकता है कि आपके ध्यान, अनुष्ठान, आपकी पावर की वजह से, आपकी जो ऊर्जा है, इससे लोगों का मन बदल जाए। जो आज आपके रिश्ते को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, कल वो एक्सेप्ट कर लें, तो हो सकता है कि कल सब कुछ ठीक हो जाए, वरना और कोई रास्ता नहीं है ज़िंदगी में सब कुछ ठीक करने का। ठीक है? तो डियर, हमने आपको बताया कि आप दोनों ही एक दूसरे के बारे में क्या सोच रहे हैं, आप दोनों के ही मन में एक दूसरे के लिए क्या चल रहा है इस वक्त। ठीक है?
अब देखिए, ये रीडिंग आपसे कितनी रेजोनेट हुई, प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताया करिए। हमें बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है और आप सब हमें इतना सारा प्यार देते हैं, उसके लिए कितना ग्रेटिट्यूड दिखाएं, कितना आभार व्यक्त करें, हम बता नहीं सकते। हाँ, एक बात और, इस नवरात्रि हम अनुष्ठान कर रहे हैं, अनुष्ठान कर रहे हैं। हो सकता है कि हम यूट्यूब पर लाइव मेडिटेशन कराएं। अगर आप ज्वाइन करना चाहें तो आपको जल्दी उठना पड़ेगा। यूट्यूब के लिए तो हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं दे सकते, लेकिन हम लेकिन हम टेलीग्राम पर ज़रूर कराएंगे। समझ रहे हैं? मेडिटेशन की टाइमिंग पाँच बजे होगी और अगर आप चाहें अपनी लाइफ में चेंजेस करना तो आप मेडिटेशन को ज़रूर ज्वाइन करें और आप चाहें तो मंत्रा चैंटिंग करें, क्योंकि आपको पता है नवरात्रि में ब्रह्मांड में बहुत ज़्यादा कॉस्मिक एनर्जी होती है, बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी होती है और जो साधना आप नवरात्रि के बाद करते हैं, अन्य दिनों में करते हैं, वो इतनी पावरफुल नहीं होती, उसका फल इतना ज़्यादा नहीं मिलता जितना कि नवरात्रि में मिलता है। तो अगर आप चाहते हैं अपनी ज़िंदगी में चेंज लाना तो इस नवरात्रि ध्यान करना, अनुष्ठान करना मिस ना करें, ठीक है? I hope आप समझ गए होंगे। जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए और कौन क्या कहता है इस बारे में मत सोचिए, क्योंकि मेरे बच्चे लोगों का काम तो कहना ही होता है ना, वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे और आप भला लोगों के बारे में सोचकर अपनी ज़िंदगी क्यों ख़राब करेंगे बताइए। आप अपनी परवाह करिए, अपने खुशियों की परवाह करिए। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं, हम्म, आपकी आत्मा कहती हो कि इस चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए, इनसे जुड़ना चाहिए, तो आप इस चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कर सकते हैं, हमें बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है? जय श्री कृष्णा। आप सभी के हृदय में बैठे परमात्मा को हमारा सादर प्रणाम। ओम मणि पद्मे हम, ओम साई राम।